अज पसी गालकरन वाले हां मेंस्टुएशन दी ते साथे नाल मौजूद हान औरता दी बिमारी दी स्पैशलिस्ट डॉक्र प्रॉमिला जंदल यह बहुत ही इंपोर्टेंट माइल स्टोन है लड़की दी लाइफ दे रिच क्योंकि हुन हो शी हाज बिन कंवर्टेट टू एन अड़ल्ट लेडी इनों इक श्राप मन लगता जान्द है ए मन लगता जान्द है कि कोई ऐसी हुने है लड़की इंप्योर हो गई है ए चार पांच देनों इंप्योर है ब्लीडिंग है साथी कट लग जे उत्थी भीता ब्लीडिंग होंदी आप उनू ता नहीं कहन दे कि तुसी आप वित्तर हो गये मैंस्ट्रेशन ही एक लड़की नू लड़की बना दी है और ए एक नेचरल प्रॉसेस है और ए जे ना होवे ता इट इस प्रॉब्लम हो के सानु होन इस बच्ची नू इस सारी चीजा नू दसना पाएगा एक कोई गलत गल नहीं है बिलकुल ही नैचरल प्रॉसेस है और हाट लड़की दी लाइफ दे भी चांद है और सदियां तो आता जा रहे है जदो तो हुमन रेस बनी है ओ तो तो यह चीज आंदी जा रही सब तो जड़ी ज़रूरी चीज है तुसी कुछ भी यूज करो इट शुद भी क्ली सहाईजिन रखने बहुत ज़रूरी है ताकि अगर नहीं रखी जाएगी एननी ज़्यादा इंफेक्शन भी हो सकती है क्यों बात दे विच बच्चा ही ना पैदा कर सकती है और यूट यूबा बंद हो जान देंगो ते टाइफाट वर की बिमारियां दी गालता हर कोई कर दा है पर अज जिस मुद्धे ते असी गाल करन वाले हां ओ कोई बिमारी नहीं बलकी एक नाश्रल प्रोसेस है ओ प्रोसेस जिस तो बिना साड़ा नाम और निशान मुम्किन नहीं है सबसे पहले ताप प्लीज हमारी दर्शकों को मैंस्ट्रेशन के बार में बताएं मैंस्ट्रेशन जो है ए लड़की दी लड़की और एक और दी लाइफ दा एक बहुत ही इंपोर्टन्ट इवेंट है बच्चा जदो पैदा हुंदा है उस तो बाद है जिमें जिमें हॉली हॉली लड़की वाद दी आनू अपा एडॉलेसेंट गर्ल के दनने है उस तो बा से शुरू हो जान다 है उस प्रोसेस दे वीच लड़की नो हर महीने तो बात bleeding होन दी है जयरी की पर वजाइनम वजाइन दे वीचो bleeding होन दी है एख्चली bleeding यू winterus दे वीचो आन दी है और येs monthsl wij होन दी है एनो ही यसI menstruation cycle के नहे है menstruation कहने है एदे नाल हर महिने generally आंदे है और मैंसिज आंदे है और जदो एह मैंसिज लड़की नू शुरू हो जान दे है पहला जदो मैंसिज आंदा उन्हों इसी मिनार्की कहने है मिनार्की तो बाद एह लड़की जड़ी है हुन एहे convert हो जान दी है एक full-fledged lady दे विच करें वास्ते लेकिन ओ कंसीव कर सकती है सो एस करके एह बहुत ही important milestone है लड़की दी लाइफ दे रिच क्योंकि हुन हो एक लड़की तो यंग यंग beautiful girl बन जान दी है सनों एस लड़की नों एस चीज वास्ते अवेर कराना बहुत ज़रूरी है के हुन हो क्योंकि मैंसिज आन लगे she has been converted to an adult lady तो यह ओ सारे ही चीजां वास्ते प्रोन है के जिवें child marriages है अपने बहुत country दे राजाज है के child marriage हुन दी है यह जदो menstruation शुरू हो जान दी है उस तो बाद ही ओदा गौना कीता जान दा है this is a sign के हाँ हुन एकड़ी mature होगी हुन है अपने husband दे कोल पे जी जा सकती है so ए और हुन जड़ी है एही चीज है जदो की जड़े हुन sexual assault सुन दे है these girls they become more prone for all these so ace करके son नो एक बहुत important है के son नो हुन इस बच्ची नो एस सारी चीजा नो दसना पएगा की हाँ हुन एक कोई गलत गल नहीं है बिलकुल ही natural process है और हट लड़की दी life दे वे चानद है और सदियां तो आंता जा रहे है जदों तो human race बनी है ओदों तो एह चीज आंती जा रही है सो एस करके लेकिन सानो इस लड़की नो अवेर करना पएगा दसना पएगा के हुन तो अड़े जड़े बॉडी चेंजी जाए है उन और अशेप्ट करों अशेप्ट करके जिस जिस चीज नो तुसी प्रोन हो उस चीज तो कि में आपा उस बच्ची नो बचा सकते है मम जी में ब्लीडिंग हुन दी है ता फिर उस दोरान हाईजीन ता खास धान रखना हुनत है ता मम हाईजीन वारे तुसी की टिप्स देना चाहूंगे देखो हाईजीन दी गल है क्योंकि एस दिन दे विच लड़की नॉमली तिन या चार दिन या पांच दिन एह ब्लीडिंग चाल दी है और एह ब्लीडिंग जड़ी है यूट्रोस चों दी है और इनू मैनेज करना पहन दा है सो ओदे वास्ते जड़ेना हर चीज हाईजीन रखनी बहुत जरूरी है तांकि अगर नहीं रखी जाएगी एह एक्चुली ब्लड होनता है एह ब्लड जड़े है इट इस ए गुड कल्चर मीडिया फॉर दी बैक्टीरिया सो इस करके नहीं था एह एनना इंफेक्ट हो जान दा पैड या जो भी चीज रखी जान दी है कि ओदे नाल असेंडिंग उपर इंफेक्शन जान दी है जड़े कि यूट्रोस और जैनिटिलिया और जैनिटल ओर्गन्स दे चली जान दी है और ओ बात दे विच बहुत ही ल तो इस करके ओस विले एप पांच देना देच परसनल हाइजिन लड़की नो रखने बहुत ज़रूरी है तो ओस हो दे वास्ते पहला था सान नो इना दे जो साड़ी सुसाइटी दे विच एदे वास्ते गलता नामा चाल रही हैं सान नो ओदू खतम करनिया चाहिए जिस त चाहर पांच देनन ओओं इंपेओर है उन्हों अलाग कम रेच बठा देतनी जनता है उन्हों रोटी भी एक आडगं कहनہ चूथ देतनी है ओधा करके परदयो है नो कीसे भी चीज नो थन लगांक दरतनी कीसे पूज नो शुचान नो पूजा थनिन आ कहन देए कि अपवि तब बच्चा नहीं कर सकता, लेकिन साधी सुसाइटी उन्हों कोई प्रॉब्लम नहीं है, शी इस मेंस्टूइटिंग नॉमली, लेकिन क्योंकि हो मैंसिस्ट है, तो एस करके उपांची देन अपवित्र रहेगी, और उन्हों कई साधे स्टेट्स दे विच था, उन्हों नांधी भी इजाज़त नहीं है, अपन अगर एक हिस्टी चो खोलिये, तो जो दो दो दोब्ती दा होया सी, चीर हरन होया सी, उस विले भी मेंस्ट्रूइट कर रही सी कि, उस विले उन्हों एक उदे विच साधी दे विच लिप्टी हो इसी और उन्हें दुशासन क्या सी का कि मैं उदेच हूं और मैं नहाई नहीं हूं, मैं इस उसमें राजभवन में नहीं जा सकती, सो ए जड़े मित हैं, साधे सदियां तो चल्ले आ रहे हैं, पर असी हून बहुत केड़े यूग दी कल्या है, और अपा केड़े यूग च बैटे हैं, हून ए देच, ए कोई अपवित्तर नहीं हूंदा है, ब्लीडिंग है, साधे कट लग जाए, उत्थी बीता ब्लीडिंग हूंदी, अपा उनू ता नहीं कहन दे की तुसी अपवित्तर हो गए, ए नॉर्मल ब्लड है, सो ए देच कोई अपवित्तर नहीं है, इस गरल इस एपसलूटली नॉमल, शी केन पार्टिसिपेट इन एवरी एक्टिविटी इफ शी वॉंट्स तू, और फिजिकली ओ कर सकती है, हाँ, कई कंडिशन ऐसी हैं, जदो कि मैंसी बहुत ज़्यादा हुंदे हैं, या उनू कदे पेन बहुत ज़्यादा हो रही है, ओ नहीं कर सकती, फिजिकली इनकपैसिटेट हो गई है, तहां थीक है, ओ नहीं कर सकती, पर असी उनू फोर्स नहीं सनू करना चाहिदा, सनू ए मैंसिज नू स्टिग्मिटाइज नहीं करना चाहिदा, कि ए लड़की हुन बिल्कुल जवे कहने हैं, पांज दिना वास्ते नकारा हो गई है, ओ फिलिंग लड़की नू नहीं देनी चाहिदी, क्योंकि ए बड़ी ही इंप्रेशनेबल एज है, और उनू बच्चे नू इनना डर बैठ जन्दा एदा, कि पता नहीं ये पांज दिन दे वीच मिरे नल्की की होगा, सो एस करके सानू ए चीज बच्चे दे बांचो करनी है, और ए ऐसी तदी कर सकते हैं, अगर उदे माबाप उदे एल्डर ली, सारे उनू एक नॉर्मल फीमेल दे हसाब देना, नॉर्मल बंदे दे तरा उनू ट्रेट करने, सो एदी हाईजीन रखनी बहुत जुरूरी है, माम केड़े केड़े तरिक्के ने जिस दे नाल असी हाईजीन मैंटेन कर सकते हैं, देखो एस हाईजीन मैंटेन करन वास्ते, सब तो जड़ी जुरूरी चीज है, तुसी कुछ भी यूज करो, इस अचलिए यूज करो शुद बीक्लिए, डेखते आईएँ, अपनी एननी डिकेट दी प्रेक्टिस दी विचुह, पिंड तो लेडी आंदी हैं, ब्लीड करही हां ऑँदे हैं, नीचे गंदे कप्डे रख रखे हिंदे, जड़ी की, I mean full of infection, so वह जिया चीज़ां जड़ीयां बिल्कुल नहीं है, और एदे वास्ते सानु साफ सुथरी, चाहिए यह कोई ज़रूरी नहीं है, कि सानु सानु सैनेटरी पैड ही रखने है, तुसी साफ सुथरा, कपड़ा भी रख सकते हो, cotton रख सकते हो, depending upon the cost you can, sanitary pads नहीं afford कर सकती, it does not mean कि वह अपनी hygiene नहीं रख सकती, वह करदा कोई भी कपड़ा, बिल्कुल साफ तुल्यावा होवे, वह भी यूज़ कर सकती है, हाँ, जे वह afford कर सकती है, market is full of the sanitary pads, और sanitary pads हर तरहां दी pocket नूँ, suit कर नवास्ते मिल दे है, सो कोई भी pad यूज़ किता जा सकता है, होर कुछ नहीं, तुसी cotton यूज़ कर सकती हो, ठीक है न, और market और carb नाके भी तुसी pad यूज़ कर सकती हो, cotton नूँ, gauze पीस्ते, कपड़े दे वी चलपेट के, उन्हों ऐसे pad यूज़ कर सकती हो, सो लेकिन इस तो उपर, menstruation cups है, tampoons है, यह हैं कि जड़ियां कि बहुत ही, metro cities दे चीज़ या बहुत ही ladies जो बहुत aware है, they can use it, they are good, I mean these are the options available, लेकिन हमारी market में options, I mean cheapest to highest मिलती है, और अब तो और भी हो गया है, कि Foxy ने भी campaign चलाया है, कि they are distributing the sanitary pads at a very nominal price, and they are distributing in the schools, और वहाँ पर sanitary machines, pads की machines लगा दी है, तो बच्चे, I mean कई schoolों में तो even के rather free of cost भी distribute हो रहे हैं, कहिएं पर very nominal price पर you can get from those vending machines, लेकिन जो भी तुसरी यूज़ करो, it should be absolutely clean, और दूसरी गल हो, यह नहीं है, एक pad नो जदो हो पार जानदा है, या हो जानदा है, उन्हों frequently change करना चाहिए, क्योंकि यह अपने clean pad भी यूज़ कीता है और उन्हों जादा देर तक यूज़ कीता, तो उन्हीं देर दे चहीं यह blood जड़ा है, ओदे culture media बन जानदा है, और ओदे ते infection ग्रोव कर सकती है, सो इस करके depending upon कि किनिक amount उन्हों bleed आ रही है, ओस pad नो यूज़ करना चाहिए, जनली चार तो छे केंटे तुसी pad रख सकते हो, in nominal blade, अगर heavy है, तो हो सकते है, दो तिन केंटे बाद भी यूज़ करना, change करना पहे, नहीं ता तुसी 4-6 केंटे बाद दिन चार-पंच pad थाड़े मितलब, थाड़े वालो केड़े केड़े स्टाप्स चक्के गए ने, मैंस्ट्रॉल अवेरनेस ले, देखो, मैंस्ट्रॉल अवेरनेस वासे, साड़ी एसोसेशिएशन, FOCSE, Federation of Observation and Gynecologist of India, उन्हानने एक कंपेंच लाया है, जीदे वीच की सारे जडे ऐसी धी ध the menstrual hygiene, plus what is good touch, what is bad touch, and against the domestic violence also, and how to protect them, और ओदे वासे लड़की वासे या ओदे वासे की की options available है, की ओनु सेना चाहिदा है, कीनु दसना चाहिदा है, कीनु करना चाहिदा है, ओ सारी चीज़े साड़े, नेशनल कंपेंच चलता है, और दे वीचे इसी different schools ची जाने है, और जड वल्नरेबल लड़किया है, क्योंकि आजकल मैंसे आठ नौ साल दे नु अरामनाल शुरू हो जान दे है, सो जनली तीसरी चौती दे बच्चेयां तो लेके असी अगे बच्चेयां तक, उननु सारे नु यहे एजुकेशन दे रहे है, बाकी अपने क्लिनिक दे वीच, जड वी प्रवाइड एट आर क्लिनिक अलसो, मैं साथे दर्षकान लगे की मैसेज है, तसे उननो की कहना चाहूंगे? मैं दर्षकान नु यही कहना चाहूंगी, मैंस्टूरेशन ही, एक लड़की नु लड़की बनान दी है, और एक नेचरल प्रोसेस है, और एजे ना होवे त एक लड़की नु भी ते नेचरल प्रोसेस है, अगर अपनी सुसाइटी दे विच लड़कियां दी लाइफ दी लाइफ दे विच नेचरल प्रोसेस है, आसी उननो ड़की नहीं करते हैं, आसी उननो बच्चे नु समझाने है कि हाँ बटे, जदो तेवी पिपर्टी इसे ही तरह लड़की नो भी उसे ही लेवल देटे राके उनो एजुकेट करना चाहिए और असी वड़े होन दे नाते उदे गार्डियन, उदे पेरेंट्स, उदे केर टेकर होन दे नाते सननो भी अपनी सोच बदलनी चाहिए है कि ए कोई stigma नहीं है ए नेचरल प्रोसेस है और इनो नेचरल ही लेना चाहिए है और जो बच्चा हो कर सकता है और करना चांदा है शीचोड़ बूड़ करना चाहिए हुँ थमाननों मां दे लो जाते हुआ है तो स्कूल नहीं जा सकती वुन तो मैंसिस कदा नहीं जाना तो पहाँ बार इक मैंसिस अचाहिए हुआ है और करना मंदर नहीं जाना अलसी करना whatever she wants to do she should be allowed to do by the guardians by the society also and she wants to change the flow according to time to time more updates for the city headlines cameraman prince Zinal Mameha